हेलो दोस्तों स्वागत करते हैं एक बार फिर आपका हमारे चैनल बोल फटाफट में और अहाजिरो बिग बॉस लाइफ फीड अपडेट के साथ जी हाँ दोस्तों अपस में बाते करें थी और ऐसे में बातो ही बातो में तेजस्वी परकाश ने बोल दी हैं फ्यूचर की कुछ बाते जी हां दोस्तों और इन पर क्या होगा आपका विनेक्शन प्लीस मुझे मेरे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंड करके ज़रूर बताईए तो दोस्तों Big Boss के winner की जो है उनकी बाते हो रही थी और ऐसे में तेजस्वी प्रकाश ने बोला कि कभी कभार ऐसा होता है कि जो season होता है वो winner के नाम से नहीं बलकि कि किसी और contestant के नाम से जाना जाता है तो ऐसे में मुझे ऐसा लग रहा है कि यार इस season में कोई भी winner बने लेकिन ये season जो है वो सिर्फ और सिर्फ उमर रियास के नाम से ही जाना जाएगा वही पर पातोवी बातों में तेजस्वी प्रकाश एक बात और बोलती हुई नजर आती है कि भी season में अगर तुम negative personality बनकर show जीतते हो तो वो कोई matter नहीं करता वो जीत नहीं होती वो तुम्हारी हार होती है तो ऐसे में अगर तेजस्वी प्रकाश एक शो की winner बनती है तो उनके अंदर आपको तेजस्वी प्रकाश की negative personality दिखाई देती है या फिर positive personality दिखाई देती है तो आप मुझे प्लीज मेरे comment box में comment करके जरूर बताएं कि बिग बॉस season 15 जो है वो किसके नाम से जाना जाएगा और अगर तेजस्वी प्रकाश बिग बॉस season 15 की winner बनती है तो उसके अंदर आपको जो है negative personality दिखाई देती है या फिर positive personality दिखाई देती है तो सारे latest update के लिए हमारे चैनल बोल फटाफट को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और जाधर से जाधर शियर कीजिए